पंजाब और हरियाणा के किसान अपनी मांगों पर अड़े हुए हैं और लगभग पिछले 10 दिनों से दिल्ली की सीमाओं पर सरकार का घेराव करने के लिए निकले हुए हैं। लेकिन किसान नेताओं और केंद्र सरकार के मंत्रियों के बीच रविवार को हुई चौथे राउंड की बातचीत के बाद से दो दिन के लिए आंदोलन रुका हुआ था। इस बीच शंभू बॉर्डर पर किसान नेताओं की एक अहम बैठक हुई। इस बैठक में किसान संगठनों ने केंद्र सरकार के प्रस्ताव को अस्वीकार कर दिया। अब किसानों ने 21 फरवरी को दिल्ली कूच करने का ऐलान किया है। किसान नेता जगजीत सिंह डल्लेवाल ने कहा है कि सरकार की नीयत में खोट है। सरकार हमारी मांगों पर गंभीर नहीं है। हम चाहते हैं कि सरकार 23 फसलों पर एमएसपी यानी कि न्यूनतम समर्थन मूल्य का फॉर्मूला तय करे। सरकार के प्रस्ताव से किसानों को कोई लाभ नहीं होने वाला है। डल्लेवाल ने कहा कि हमने तय किया है कि सरकार की ओर से जो प्रस्ताव दिया गया है उसमें किसी तरह की स्पष्टता नहीं है। सरकार ने जो प्रस्ताव दिया है उसका नाप तोल किया जाए तो उसमें कुछ नजर नहीं आता है। हमारी सरकार एक दशमलव पिचहत्तर लाख करोड़ रुपए का ताड़ का तेल बाहर से खरीदती है, लेकिन अगर इतनी धनराशि तिलहन के लिए तय की जाती तो किसानों को इससे काफी फायदा होता। किसान नेता पंढेर का कहना है कि हम 21 फरवरी को दिल्ली कूच करने जा रहे हैं। सरकार से आगे फिलहाल कोई मीटिंग नहीं होगी, लेकिन हम बातचीत के लिए हमेशा तैयार हैं। डल्लेवाल ने कहा है कि हमारी सरकार से अपील है कि या तो हमारी मांगे मानी जाए या फिर शांति से हमें दिल्ली में बैठने की मंजूरी दी जाए। हमारे सभी किसान भाइयों से भी अपील है कि वे हिंसा नहीं करें। बता दें कि रविवार को किसान नेताओं और केंद्र सरकार के मंत्रियों के बीच चौथे राउंड की बातचीत हुई थी। इस बैठक में कृषि मंत्री अर्जुन मुंडा, वाणिज्य मंत्री पीयूष गोयल और गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय मौजूद थे। इससे पहले केंद्र और किसानों के बीच 8, 12 और 15 फरवरी को भी बातचीत हुई थी। अब तक की बैठकें बेनतीजा ही रही हैं। हालांकि रविवार को हुई चौथी बैठक में सरकार से किसानों के सामने एक नया प्रस्ताव या यूं कहें कि फॉर्मूला दिया है। सरकार के इस प्रस्ताव को किसानों ने खारिज कर दिया है। किसानों के इस फैसले पर क्या है आपकी राय, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। आज की सबसे बड़ी खबर देखने के लिए इस वीडियो पर क्लिक करें और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।